हम सभी लोग अपने परिवार से बेहद प्यार करते हैं और इसी प्यार को दर्शाने का एक ही तरीका होता है, हम अपने बच्चों की, भाई बहनों की और अपनी माता पिता की फैमिलीज फोटो लगाते हैं। ये फोटो हम बहुत ही प्यार से लगाते हैं, लेकिन इनको लगाने में अक्सर कुछ गलतियां कर बैठते हैं जो कि वास्तु के अनुसार दोष माना जाता है। आइए हम आपको बताते हैं आपकी फैमिली फोटो कहाँ लगानी चाहिए। लेकिन इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आज ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले। हर कोई अपने परिवार से प्यार करता है और चाहता है कि उनकी प्यारी प्यारी फोटोज को हर वक्त देखे, इसलिए इन फोटोज को घर में लगाया जाता है। फैमिली फोटो को लगाने की सबसे उचित दिशा दक्षिण पश्चिम दीवारी मानी जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि माना जाता है कि इस दिशा में अपनों की फोटो लगाने से आपस में प्यार बढ़ता है और संबंध खुशनुमा होते हैं। हमेशा यह ध्यान में रखें कि भूलकर भी फैमिली फोटोज को पूर्व या उत्तरी कोने में नहीं लगाना चाहिए। अगर आपके फोटोज में पानी जैसी कुछ चीजें हैं तो आपको इसे उत्तरी दीवार पर लगाना चाहिए। अगर आपके पेंटिंग में अग्नि को दिखाया जा रहा है तो इसे हमेशा दक्षिणी दीवार पर लगाना चाहिए। अक्सर घरों में ये देखने को मिलता है कि कुछ लोग अपने पूर्वजों की तस्वीरें को भी दीवार पर लगाना पसंद करते हैं। वहीं कुछ घरों में इन्हें पूजा रूम में भी लगाया जाता है। ऐसा भूलकर भी ना करें। अगर आप अपने पूर्वजों की फोटो अपने घर में लगाना चाहते हैं तो इन्हें केवल दक्षिण दिशा की दीवार पर लगाए। राधा कृष्ण जी की तस्वीरें कपल्स के बेडरूम में लगाया जाना सबसे शुभ माना जाता है। माना जाता है कि ऐसा करने से दोनों के बीच आपसी समझ बढ़ती है और संबंधों में मिठास आती है। इस बात का ध्यान रखें कि ऐसी पेंटिंग्स बेडरूम की दक्षिण पश्चिम दीवार पर लगाए। ऐसा करने से आप और आपके पार्टनर के बीच संबंध और गहरे होंगे और विश्वास बढ़ेगा। कपल्स के बीच प्यार बढ़ाने वाली एक और तस्वीर मानी जाती है और वो है सफेद हंसों का जोड़ा। प्यार करने वालों के कमरे में ऐसी तस्वीर लगाने से उनके संबंधों में अंतरंगता बढ़ती है और प्यार बढ़ता है। अगर आप भी अपने संबंधों को नए मुकाम पर ले जाना चाहते हैं तो आपको भी अपने कमरे में ऐसी तस्वीर लगानी चाहिए।